नितिवच्चन अध्याय चार हे मेरे पुत्रों पिता की शिक्षा सुनो और समझ प्राप्त करने में मन लगाओ क्योंकि मैंने तुमको उत्तम शिक्षा दी है, मेरी शिक्षा को न छोड़ो देखो, मैं भी अपने पिता का पुत्र था और माता का अकेला दुलारा था और मेरा पिता मुझे यह कहकर सिखाता था कि तेरा मन मेरे वच्चन पर लगा रहे तु मेरी आज्याओं का पालन कर, तब जिवित रहेगा, बुद्धी को प्राप्त कर, समझ को भी प्राप्त कर, उनको भूल न जाना, ने मेरी बातों को छोड़ना बुद्धी को न छोड़, वह तेरी रक्षा करेगी, उससे प्रिती रख, वह तेरा पहरा देगी, बुद्धी सुरेष्ट है, इसलिए उसकी प्राप्ती के लिए यतन कर जो कुछ तू प्राप्त करे, उसे प्राप्त तो कर, परन्तु समझ की प्राप्ती का यतन घटने न पाए, उसकी बढ़ाई कर, वह तुझको बढ़ाएगी जब तू उसे लिपड़ जाए, तब वह तेरी महिमा करेगी, वह तेरे सिर पर शोभायमान भूशन बांदेंगी, और तुझे सुन्दर मुकुट देगी हे मेरे पुत्र, मेरी बाते सुनकर ग्रहन कर, तब तु बहुत वर्ष तक जिवित रहेगा, मैंने तुझे बुद्धी का मारग बताया है, और सीधाई के पत पर चलाया है, चलने में तुझे रोक टोक न होगी, और चाहे तु दवड़े, तव भी ठोकर न खाएगा शिक्षा को पकड़े रहा, उसे छोड़ न दे, उसकी रक्षा कर, क्योंकि वही तेरा जीवन है, दुष्टों की बाट में पाव न धरना, और उना बुरे लोगों के मारग पर चलना, उसे छोड़ दे, उसके पास से भी न चल, उसके निकट से मुड़ कर आगे बढ़ जा क्योंकि दुष्टों लोग यदि बुराई न करे, तो उनको नींद नहीं आती, और जब तक वे किसी को ठोकर न खिलाए, तब तक उन्हें नींद नहीं पड़ती, वे तो दुष्टता से कमाई की हुई रूटी खाते हैं, और उपद्रव के द्वारा पाया हुआ दाख अधीक बढ़ता रहता है, दुष्टों का मारग घोर अंधकार में है, वे नहीं जानते कि हम किस से ठोकर खाते हैं, है मेरे पुत्र, मेरे वचन ध्यान धर के सून, और अपना कान मेरी बातों पर लगा, इनको अपनी आखों की ओट नहोने दे, बरन अपने मन में धारन कर, क्योंकि जिनको वे प्राप्त होती है, वे उनके जीवित रहने का और उनके सारे शरीर के चंगे रहने का कारण होती है, सबसे अधीक अपने मन की रक्षा कर, क्योंकि जीवन का मूल स्रोत वहीं है, तेड़ी बात अपने मुह से मत बोल, और चालबाजी की बाते कहना अपने पाव धरने के लिए मार्ग को समर्थ कर और तेरे सब मार्ग ठीक रहे न तो दहिनी मुढणा और न बाय और अपने पाव को बुराई के मार्ग पर चलने से हटा ले